तो 120 80 17 का ट्यूबलेस टायर मिल रहा है। पहले आपको 100 सेक्शन का टायर मिल रहा था, वहाँ पे आपको 10,000 से 30,000 तक का अच्छा खासा डिस्काउंट मिल सकता है। तो हेलो गाइस, कैसे उम्मीद करता हूँ बड़े होंगे। अभी आपके सामने 2024 की न्यूली Launch Pulsar की NS 125, जिसके अंदर कंपनी ने काफ़ी अच्छे अपडेट्स किए हैं। तो कौन कौन से अपडेट्स किए हैं और प्राइस बढ़ा है तो कितना बढ़ा है, वो सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। बस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो सबसे पहले पहले अपडेट की बात कर लेते हैं जो कि फ्रंट में है। अब फ्रंट में क्या अपडेट है, इसकी जो डिस्प्ले है वो यहाँ पे चेंज हो चुकी है, देख सकते हो। यहाँ पे आपको 240 mm की स्टैंडर्ड डिस्प्ले देखने को मिलती है। प्लस इसका जो फ्रंट मडगार्ड है वो भी डिफरेंट हो चुका है। ये पार्ट आपको पहले नहीं मिलता था, अभी क्या है ये पार्ट आपको अब देखने को मिल जाता है। यहाँ पे मैट ब्लैक फिनिशिंग में इसका फाइबर में मडगार्ड रहने वाला है। यहाँ पे आपको कार्बन फाइबर टाइप की थोड़ी सी फिनिशिंग मिल जाती है। इंड्योरेंस के टेलीस्कोपिक टाइप के सस्पेंशन मिलते हैं आपको इसके फ्रंट में। यहाँ पे आपको डुअल पिस्टन के साथ कैलिपर प्रोवाइड कर रही है कंपनी। फ्रंट में एमआरएफ कंपनी का टायर मिल रहा है जो कि रहने वाला है नब्बे नब्बे सत्रह का ट्यूबलेस टायर, और इसकी जो अलॉय है वो कर दी है पूरी तरह से चेंज। देख सकते हो इसके अलॉय का साइज एंड इसके जो अलॉय है वो देख के बताओ आपको बेटर लग रहे हैं या फिर ओल्ड वाले बेटर थे। इसके ऊपर आपको व्हाइट कलर की स्टिकरिंग मिल जाती है जो देखने में काफ़ी कूल लग रही है। बाकी आपकी क्या राय है इसको लेके कमेंट करके बता देना। यहाँ पे आपको सिंगल हॉर्न मिल जाता है। एंड इसके फ्यूल टैंक की बात करें तो 12 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। फाइबर में आपको फ्यूल टैंक मिलता है इसका पूरा का पूरा ग्लॉसी फिनिशिंग के साथ। ग्रे कलर यहाँ पे ऐड किया है, मल्टीपल कलर आपको मिल जाते हैं इस बाइक के अंदर। अपनी पसंद के अकॉर्डिंग आप कोई भी कलर चूज कर सकते हो। पल्सर जो है डुअल टोन कलर के साथ यहाँ पे आपको यहाँ पे थ्री में मेंशन कर रखा है, सिल्वर एंड ब्लैक कलर जो कि देखने को मिलता है आपको। यहाँ पे टैंक पैड मिल जाता है, रबड़ की क्वालिटी काफ़ी सही रखी गई है। ई ट्वेंटी का सपोर्ट मिलता है, यहाँ पे स्टिकर भी मेंशन कर रखा है। इसकी जो कैप है वो मिलती है आपको ग्रे कलर की मेटल में। दोनों साइड में आपको पल्सर जो है थ्री में मेंशन कर रखा है। एंड इसके मीटर कंसोल की बात करें तो यहाँ पे कुछ भी अपडेट नहीं किया है, सेम वही मीटर कंसोल रहने वाला है, फुली डिजिटल मीटर कंसोल। तो ज़्यादा टाइम आपका वेस्ट नहीं करेंगे। दो बटन मिलते हैं मोड्स एंड सेटिंग के लिए, जिसे आप इसके अंदर के जो फीचर्स हैं उनको यूज़ कर पाओगे। चार्जिंग पोर्ट के लिए आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, जिसे राइड करते वक्त आप अपने मोबाइल को चार्ज कर सकते हो। हैंडल बार की बात करें तो क्लिप ऑन बार टाइप का हैंडल बार मिल जाता है। यहाँ पे आपको इंजन किल स्विच, सेल्फ का स्विच, यहाँ पे low beam, high beam and passing mode, indicators और हॉर्न का स्विच। हॉर्न जो है सिंगल रहने वाला है, क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। वॉल्यूम जो है वो काफ़ी अच्छा साउंड करता है। सीट की बात करें तो 805 mm की आपको सीट हाइट मिल जाती है, काफ़ी अच्छे कुशन्स ऐड किए। अब ऐसा नहीं है कि यहाँ देख सकते हो राइडर के लिए आपको काफ़ी कंफर्टेबल मिलती है एंड प्लेन के लिए आपको हार्ड मिलती हो, लेकिन यहाँ पे दोनों ही कुशन सेम रहने वाली है, काफ़ी अच्छे कुशन्स हैं। और यहाँ पे इसकी जो कवर है वो रबड़ का रहने वाला है, जिसे वाटरप्रूफ कह सकते हो आप। काफ़ी अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड कर रही है कंपनी। दोनों साइड में आपको ns 125 इसके सीट काउल के ऊपर यहाँ पे मेंशन कर रखा है। डुअल टोन कलर में मिल रहा है, यहाँ पे ब्लैक एंड यहाँ पे ग्रे एंड यहाँ पे व्हाइट कलर के स्टिकर मेंशन कर रही है कंपनी। साइड पैनल आपको फुल प्लास्टिक का मिलेगा, ब्लैक कलर का। फ्यूल इंजेक्शन यहाँ पे मेंशन कर रखा है। यहाँ पे आपको लेग गार्ड मिल जाते हैं, यहाँ पे आप किक और सेल्फ दोनों का आपको ऑप्शन मिल रहा है इस बाइक के अंदर। bajaj जो है वो इंजन के ऊपर मेंशन कर रखा है। इंजन की बात करें तो इसमें आपको 124 सीसी का single cylinder air cooled engine मिल रहा है। पावर की बात करें तो 11.8 पीएस की पावर मिलती है एंड टॉर्क मिल रहा है 11 एनएम का। तो पावर परफॉर्मेंस भी आपको सेम ही मिलने वाली है। यहाँ पे आपकी ग्रे कलर की चेसी रहने वाली है। अगला अपडेट क्या है इसके रियर टायर में, तो पीछे वाला टायर भाई घूर घूर के अच्छे से देख लो, देखो ग्रिपिंग काफ़ी अच्छी होगी है यहाँ पे, मतलब रोड पे इस बाइक को आप चलाओगे तो आपको मज़ा आ जाएगा, पुरानी एनएस भूल जाओगे, क्योंकि इसके अंदर जो चीज़ आप आफ्टर मार्केट करवा दो वो कंपनी ने खुद दे दी। तंग आ गए हो भाई, इतनी आफ्टर मार्केट मॉडिफिकेशन करवाओगे तो ऐसा है हम खुद दे देते हैं, आप परेशान क्यों हो रहे हो। तो नाइलॉन का यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको एमआरएफ कंपनी का टायर मिल रहा है। एंड यहाँ पे सेक्शन की बात करें तो 120 80 17 का ट्यूबलेस टायर मिल रहा है। पहले आपको 100 सेक्शन का टायर मिल रहा था, तो आपकी सुन ली कंपनी ने टायर जो है वो वाइडर हो चुका है और ग्रिपिंग काफ़ी अच्छी मिल रही है आपको, देख सकते हो। एंड इसका पीछे टायर हैगर जो है वो भी बड़ा कर दिया है प्लास्टिक में, थोड़ा सा फ्लेक्सिबल है, यहाँ पे देख सकते हो, टूटेगा नहीं। और इसका जो टायर फेंडर है वो भी आपको फ्लेक्सिबल मिलता है। यहाँ पे कार्बन फाइबर वाली फिनिशिंग मिल जाती है। नाइट्रॉक्स के आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल रहे हैं जो कि एडजस्टेबल रहने वाले हैं, जिन्हें आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको पैसेंजर फुटरेस्ट मिल रहे हैं फोल्डेबल, जिसके ऊपर रबर का यूज़ नहीं किया है। एंड राइडर राइडर फुटरेस्ट जो है वो आपको मिल रहे हैं फोल्डेबल, जिसके ऊपर रबर का यूज़ किया है कंपनी ने। ब्रेकिंग आपको यहाँ मिल जाती है, किक एंड सेल्फ दोनों का ऑप्शन मिल रहा है। अभी पीछे आपको 130 mm की ड्रम ब्रेक मिल जाती है। एंड यहाँ पे आपको लेडी प्लेन और साड़ी गार्ड दोनों का ऑप्शन मिल रहा है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। क्वालिटी काफ़ी सही है, देख रहे हो, काफ़ी अच्छी तरह से हिला रहा हूँ, हिल नहीं रहा। अगेन आपको यहाँ पे एडजस्टेबल फुटरेस्ट, यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं आगे वाले टायर में और पीछे वाले टायर में कितनी हवा भरवानी चाहिए, तो वो चीज़ें भी मेंशन कर रखी हैं। सीट ओपन करने के लिए आपको यहाँ पे की होल मिल जाता है, जिसे आप पीछे वाली जो सीट है इसको ओपन कर सकते हो, जिसके अंदर आपके टूल्स वगैरह रखे होते हैं। टेल की बात कर लेते हैं तो टेल यहाँ पे सेम डिज़ाइन सेम पैटर्न में रहने वाली है। यहाँ पे यहाँ पे एक लाइट मिलती है जो कि हेलोजन में आपको मिलती है, जो कि विजिबल होती है नंबर प्लेट पे। नंबर प्लेट यहाँ लगेगी। इंडिकेटर्स आपको थोड़े से फ्लेक्सिबल मिलते हैं हेलोजन बल्ब के साथ। यहाँ पे आपको मिलता है रिफ्लेक्टर। गियर बॉक्स की बात करें तो यहाँ पे आपको फाइव स्पीड का गियर बॉक्स मिलता है। इसके अंदर पहला नीचे बाकी चार ऊपर की तरफ, साइड स्टैंड मेन स्टैंड दोनों मिल रहा है। 179 mm का आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल रहा है। मतलब अगर आपकी हाइट है पाँच फुट तक की तो इस बाइक को आप आराम से राइड कर लोगे, उसमें भी आपके पैर पूरे नहीं पहुंचेंगे। मेरी हाइट है फाइव फाइव, उसमें भी मेरे पंजे ना टच हो रहे थे, बाकी मेरी जो टो है वो उठ रही थी, तो पूरा पैर मेरा टच नहीं हो रहा था। अगर आपकी हाइट पाँच फुट तक की है तो आप इसे आराम से राइड कर लोगे। पाँच फुट से कम है तो भाई मैटर करता है आपके स्किल्स कितने बेटर हैं, तो आप इस बाइक को राइड कर सकते हो। दूसरी साइड में अभी आपको यहाँ पे सेम ग्राफिक्स है, 125 का स्टिकर मेंशन कर रखा है व्हाइट कलर में एंड ग्लॉसी ग्रे कलर का आपको यहाँ पे टैंक काउल दिया जा रहा है फाइबर में। इंजन के ऊपर यहाँ पे bajaj का लोगो मिल जाता है आपको। दूसरी साइड भी कंपनी लेग गार्ड प्रोवाइड कर रही है आपके लिए एंड इसके अंदर आपको इंजन काउल भी मिल रहा है ब्लैक कलर का, जिसके ऊपर डुअल टोन कलर के स्टिकर मेंशन कर रखे हैं, ग्रे एंड व्हाइट कलर के। तो ये स्टिकर आपको यहाँ मिल जाते हैं। और इसके फ्रंट में यहाँ पे आपको ब्रेकिंग की वायर मिल जाती है, यहाँ पे होल्डिंग के लिए यहाँ पे रबड़ लगा रखी है। फिलहाल यहाँ पे इसको ऐसे ही एडजस्ट कर दिया है क्योंकि मैं शोरूम से निकाल के लाया हूँ, तो इसकी फिनिशिंग आपको थोड़ी बहुत अप एंड डाउन लग रही होगी कि फिनिशिंग पूरी तरह से नहीं है। सस्पेंशन के दोनों साइड में आपको यहाँ पे रिफ्लेक्टर मेंशन कर रही है कंपनी एंड फ्रंट वाला जो है वो एंड्योरेंस का आपको मिलता है, टेलीस्कोपिक टाइप का सस्पेंशन। तो गाड़ी के कर्वेट की बात करें तो 144 केजी का कर्वेट रहने वाला है, मतलब बाइक जो है ज़्यादा भारी भी नहीं है। बस ये अगर आपके पैर पूरे पहुंच जाते हैं तो आप 200 केजी की भी बाइक आराम से राइड कर लोगे, लेकिन पैर नहीं पहुंचते हैं तो भाई 100 किलो की भी बाइक आपको ऐसा लगता है कि अब गिरी और अब गिरी। अब फटाफट से इसका जो साउंड है, एग्जॉस्ट साउंड, वो सुन लेते हैं, क्या वो भी डिफरेंट हुआ है, चेंज हुआ है या फिर नहीं। तो फटाफट से करते हैं गाड़ी को स्टार्ट। साइलेंट स्टार्ट है और बिना क्लच या ब्रेक दबाए स्टार्ट होती है अपनी गाड़ी। एंड यहाँ पे रैप देता हूँ, फिर सुनो इसका साउंड। तो गाड़ी का एक जो साउंड आपको कैसा लगा कमेंट करके बता देना। गाड़ी के बारे में आपकी जो गाड़ी के बारे में आपकी जो भी राय हो वो भी बता देना। और इसके ऊपर ऑफर चल रहा है अभी फ्लिपकार्ट या फिर अमेजोन पे, वहाँ पे आपको दस हज़ार से तीस हज़ार तक का अच्छा खासा डिस्काउंट मिल सकता है। तो फटाफट से जाओ, अभी तक वीडियो देख रहे हो तो फटाफट से जाओ फ्लिपकार्ट या फिर अमेजोन पे, बुक करो ये बाइक और ले आओ अपने घर। क्योंकि भाई जो चीज़ आप मॉडिफिकेशन करवा देते आफ्टर मार्केट, वो चीज़ कंपनी ने खुद दे दी आपको कि भाई तुम बाहर मत भागो, हम हैं, हमें बस आप मैसेज करो, डीएम करो, हम आपकी जो ख्वाहिश है उनको पूरा करेंगे। थोड़ा लेट करेंगे लेकिन करेंगे ज़रूर। और ये गाड़ी लेने के लिए आपको आना है ओखला फेज टू मधुर bajaj. बाकी डिटेल मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। कॉल्स, एसएमएस जो भी करना है वो करो, फटाफट से बाइक बुक कर लो। तो गाड़ी को लेके जो भी राय आपकी राय गाड़ी को लेके जो भी आपकी राय हो कमेंट करके बता देना। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो शेयर कर देना, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि ऐसे वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो गाइज लेते हैं अलविदा, मिलते हैं अगली वीडियो में। टेक केयर, जय हिंद।